नमेश्काय दोस्तो, मेरा नम डॉक्टर नगिंदराद है, सर्दी का मौसम है ऐसे मौसम में हमें अपने कच्छो की देखवाल कैसे करनी चाहिए देखें ये वो समय है जब हमें बहुत ज़्याद सावधानी रखनी चाहिए क्योंकि आपको पता है कि सर्दी के अंदर अकसे कच्छो का जो है फिजिकल एक्टिविटी काफी स्लो हो जाती है और यदि हम उनको ध्यान नहीं देते तो उनकी डेथ भी हो सकती है हम यदि कच्छो को गरम जगे पे रखते हैं गरम जगे से रखने का मतलब है यदि कच्छो के इनक्टिव हो गए है एक जगे पे बैठे होए है उसको ठंड से बचाना मानी मेरे प्रियारिटी होती है लेकिन हम कई बर क्या करते हैं हीटर वगरे चला देते हैं हीटर चलने से क्या होगा कच्छो की बॉड़ी में डिहाइडरेशन होने के चांसे रहते हैं क्योंकि जो रूम हीटर होता है वो रूम के एनवार्मेंट का वाटर सोक लेता है कच्छो की बॉड़ी में से जो पानी का तो उसको सोक लेता है ऐसी conditions में कच्छवे की body में dehydration हो जाता है dehydration हो यानि पानी की कमी है पानी की कमी होने से आपका कच्छवा सोता का सोता रह जाता है आपको पता ही नहीं चलेगा कि उसकी death कब हो गए इसलिए कच्छवे में बले ही वो सर्दी में है उसको body का moisture level maintain करना बहुत जरूरी होता है क्योंकि यदि आप moisture level maintain नहीं करोगे तो dehydration के वज़े से उसकी death भी हो सकती है और इसके लिए सबसे best है कि चाहे कितनी ही सर्दी के उना हो कच्छवे को हमेशा रोज गुनगुने पानी के अंदर सुवे शाम 5-5 मिनिट के लिए डिप कीजिए ताकि वो पानी पी सके और अपनी body में moisture को absorb कर सके जो कि उसके जिन्दा रहने के लिए बहुत ज़्यदा जरूरी होती है सर्दीयों के अंदर कच्छों की सभी breeds hibernation में नहीं जाती है कुछ Mediterranean breeds हैं turtles की जो की hibernation के अंदर जाती है अब hibernation होता क्या है और hibernation में जाने का proper तरीका क्या है आपका यदि कच्छों आपने कोई ऐसी species पाली है कि उसका hibernation must होता है तो आप उसको कैसे देखवाल करेंगे या क्या टेयारी आपने पहले से करनी है कि आपका कच्छवा hibernation में जाने वला है किन कच्छों को hibernation में नहीं जाने देना चाहिए ये भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है यदि आपका कच्छवा hibernation में चला गया है तो देखिए hibernation में जाने के बाद उसको यदि वापिस आपने उसको जगाना है रहेगा उसका respiration चालू रहेगा moment बिल्कुल नहीं होगी एक जगे बैठा रहेगा आँखे जब काता रहेगा respiration slow हो जाएगा ऐसी स्थिती में कच्छवा क्या करता है पूरे एक-दो महीने तक बिल्कुल कुछ भी नहीं खाता है बॉडी के अंदर जो fat होता है जिसकी जो चर्बी पहले से जम है वो उसी को utilize करके वहाँ से energy लेता रहता अपने आपको survive करता है मतल़ नेचर के अंदर कुदरत ने उसको इस तरह का एक आप कह सकते हैं तरीका सिखाया कि उसको कैसे जिन्दा रहना है तो सर्दी के पूरे 2-3 महीने वो body के fat को utilize करके वहाँ से energy लेता रहता है आपको जिन्दा रखता है और बिल्कुल एक position में बिल्कुल चांद मुद्रा में बैठा रहता है जब भी आपको कच्वे को hibernation गहरी नीन से आपको उसको जगाना है तो एकदम से ऐसा ना करे कि उसको ले जा करके सीधा पानी में डाल दे कि वो उठ जाए जब भी आपको लगता है कि आपका सर्दी का peak season खतम हो गया है तो आप उस time में आपको लगता है क्योंकि देखिए अकसर अगस्त सेप्टेंबर अक्टूबर के महीने से कच्वा धीरे धीरे हाइबनेशन में जाता है जब आपका कच्वा हाइबनेशन में जाता है तो धीर temperature fluctuation आता है तो धीरे धीरे उसकी body की activity slow हो जाती है और जब एकदम peak सर्दी आती है तो बिलकुल inactive हो जाता है लेकिन जिंदा रहता है और hibernation का period खबता है फरवरी मार्च के अंदर जब मौसम में changes आते है तेंपरेचर environment का बढ़ना चुरूए तो उसका hibernation period खतम होने क्यो positive संभावना रहती है ऐसे में हमें कच्वे को नींद में जगाने से पहले किस तरह की तैयारी करनी चाहिए कि वो एकदम से उसकी sudden death ना हो जाए वाव वाटर ले करके रोज उसको पाँच-पाँच मिनिट पाँच-पाँच मिनिट तेंपरेचर के difference दे करके उसको dip करना और उसका खाना आप जब वो एक्टिव हो जाएगा तो उसके सामने आप खाना रख सकते हैं यदि आपको अपनी कच्वे को हाइबरनेशन में जाना हाइबरनेशन का एक रूल होता है जी आपको लगता है कि कच्वे को उस ब्रीड को बास्ता में हाइबरनेशन उसको 10-15 दिन पहले ही खाना दिन है बंद कर दीजिए उसका रीजन यह होता है कि आपके कच्वे ने जो भी खाया है वो अगले 10-15 दिन में उसके फीकल मेटिल के दुवारा पूरा बाहर एक्सकीट हो जाएगा उसकी इंटरस्टाइन में कोई भी फूड बचावा नहीं रहेगा य नहीं न कहीं वो जो है टर्टल्स की जान को या उससे जो है उस गयास फॉर्मेशन टर्टल की डैथ भी हो सकती है इसलिए पहले पंदा दिन फास्टिंग पे रखे फिर उसको है बने जाने दे और नीद में उठाने से पहले भी आपनी करना उसको दो-तीन दिन पहले लगा जागता भी रहता है सोया भी रहता है और उसको किसी परकार की कोई इस तने टैंपरिचर पर कोई परिशानी नहीं होती है जब आपका कच्वा होता है एक तो हमारी duty होती ही कि उसको परजी भी उससे बचा करने के चुहे वगर एसको क्योंकि उस स्तिती में वो अपना बच अगले दो तीन मेने तक उसी को यूटलाइज करके अपने आपको जिंदा रखता है अज जब बाहर टेंपरेचर अप्रेल मई के महीने में जब गर्मी सनलाइट का टेंपर्चर बढ़नाच होता है दीरे दीरे मिट्टी से बाहर आ करके अपने आपको सर्वाइव कर लेता है उस दो तीन महीने के दुरान उसका काफी वजन भी कम हो जाता है क्योंकि उस तीन महीने तक कुछ खाया नहीं होत करके उसमें एक बल्ब लगा करके आप अपने टर्टल को उसमें रखे अब पूरी सर्दी उसको उसमें सेफ करके रखे रखे दूसरे जनवा से बचा कर रखे और जब आपका सर्दी का ये पीक सीजन खतम हो जाए क्योंकि वो इनेक्टिव पीरियोड उड़ता है उसका है एर वेंटिलेशन प्रॉपर होना चाहिए बॉक्स के अंदर आप उसके बेस के अंदर न्यूस पेपर मिछा करके रखे क्योंकि उससे नीचे से उसको गर्मी मिलती रहेगी जब भी आपका टर्टल हाइबनेशन में उसको हफते में एक बार पानी के अंदर यादी आप डि लेवल मेंटेन करके उसके जान को भी बचा सकते है या उसकी लाइफ के लिए बहुत ज़रूरी होता है हाइबनेशन पीरिड के दुरण विशेश कर आज मैंने इस वीडियो के माध्यम से आपको बता है कि हाइबनेशन में कच्छवा कब जाता है हाइबनेशन में जाने का क्या साही तरीका है और सर्दियों के अंदर आप अपनी कच्छुए की देखबाल कैसे कह सकते हैं उमीद करता हूँ कि आपको मेरे वीडियो पसंद आया गए यदि आपको मेरे वीडियो पसंद आया है तो प्लीज मेरे चैन को सब्सक्राइब कीजिए धन्यवाद